आज जो है BIHAR ENGINEERING CHOICE FILLING का जो है वो लास्ट डेट है, ठीक है। आज 26 जुलाई है और आज के बाद जो है वो चॉइस फिलिंग नहीं होगी। जो भी बच्चे चॉइस फिलिंग कर लिए हैं, चॉइस लॉक जो है वो ज़रूर कर लें, ठीक है। हालांकि अगर आप चॉइस लॉक नहीं करते हैं तो चॉइस ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे कहा जाता है कि चॉइस लॉक कर लें, ठीक है। अगर आपका सीट अलॉटमेंट के समय आपका चॉइस ऊपर नीचे हो जाता है किसी वजह से, तो इसकी जिम्मेवारी जो है वो बीसीईसी की नहीं रहेगी। तो चॉइस फिल करने के बाद चॉइस लॉक जो है आप लोग जरूर कर लें। और फर्स्ट राउंड का जो बच्चों सीट अलॉटमेंट है वो 31/7 को आएगा। अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम ना हो तो 31/7 को आपको फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट आ जाएगा। अगर आपने रैंक बेस्ड चॉइस फिलिंग नहीं किया है तो बच्चों एक चीज़ जान लीजिए, आपको सीट अलॉटमेंट और एडमिशन में बहुत परेशानी होने वाली है। अच्छे परसेंटाइल के बाद भी आपको अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा और लोअर परसेंटाइल में अगर आपने रैंक बेस्ड चॉइस फिल नहीं किया है तो आपको कॉलेजेस मिलने के बहुत कम चांस है। जैसे तैसे अगर आप चॉइस फिल किए हैं ना तो आप कॉलेज जो है वो भूल जाइए, ठीक है। 31 तारीख को फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट आएगा और आप अपना अलॉटमेंट लेटर जो है वो 1 तारीख से 4 तारीख तक जा करके डाउनलोड करके 4 अगस्त तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनको कॉलेज पसंद नहीं आया होगा, वो अपग्रेड करेंगे। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनको कॉलेज पसंद होगा, वो अपना कॉलेज में फ्रीज करके एडमिशन लेंगे। जैसे ही फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट लेटर आएगा, कैसे डाउनलोड करना है, अपग्रेड कैसे करना है, फ्रीज कैसे करना है, इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन जो है आपको हमारे यूट्यूब चैनल के जरिए जो है वो मिल जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, उसको भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टाइम टू टाइम अपडेट जो है वो मिलता रहेगा। जो भी पेड काउंसलिंग वाले बच्चे हैं उनको घबराने की जरूरत नहीं है, आप लोग रिलैक्स रहिए, होप सो अच्छा होगा। तो बच्चों यहाँ पे क्या है कि अभी भी काउंसलिंग के लिए जो पोर्टल है, हालांकि थोड़ा सा पोर्टल स्लो हो गया है, लेकिन चॉइस फिल के बाद आप अगर आपको चॉइस एडिट करने का मन है तो चॉइस एडिट कर सकते हैं। बच्चों रैंक बेस्ड चॉइस फिलिंग कैसे होता है वो मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपका ऐसे चॉइस फिलिंग नहीं हुआ है तो अभी भी आपके पास टाइम है, आप उसको एडिट कर लीजिए। बहुत सारे ऐसे काउंसलर्स हैं जिनके पास आपके रैंक को समझने की जो है प्रायोरिटी। बच्चों जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार में जो टोटल ENGINEERING कॉलेज है वो 38 है, ठीक है। हर जिला में, बिहार के हर जिला में ENGINEERING कॉलेज है, ठीक है। यहाँ पे जो ये लिस्ट पीडीएफ है, इसमें किस गवर्नमेंट कॉलेज में कौन-कौन सा ब्रांच है, किसमें कितनी सीट है वो लिखा गया है, ठीक है। इसका लिंक जो है वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बच्चों चॉइस फिलिंग कैसे करना था वो मैं आपको बताता हूं। मान के चलिए कि किसी भी बच्चे का 80 परसेंटाइल से ऊपर है, और उसको लेना है सीएस। तो बच्चों 80 परसेंटाइल से ऊपर है उसको सीएस टॉप फाइव से सिक्स कॉलेजेस में मिल जाएगा, टॉप पाँच छः कॉलेजेस में मिल जाएगा। अगर उस बच्चा को सही इंफॉर्मेशन नहीं है कि कितने रैंक तक किस कॉलेज में एडमिशन होगा, अगर वो मान के रखिए टॉप तीन चार कॉलेज ही देता है, अगर उसका कट ऑफ नहीं जाता है तो उसको कॉलेज नहीं मिलेगा, सेकेंड राउंड में और कॉलेज आप ऐड नहीं कर सकते हैं। अगर ज़्यादा कॉलेज ऐड कर देता है, जैसे कि मान लीजिए कुछ खराब कॉलेजेस ऐड हो गया टॉप कॉलेजेस को छोड़ के, तो वो खराब कॉलेज जो है वो ले लेगा और बाद में अपग्रेड होने में परेशानी हो जाएगी। ये तो हो गया टॉप कॉलेजेस जिनका परसेंटाइल जो है वो सत्तर अस्सी से ऊपर है, ठीक है। जिन बच्चे का साठ परसेंटाइल है वो बच्चे क्या करेंगे, अमूमन बच्चे चॉइस फिल कैसे करते हैं, टॉप कॉलेजेस को ऊपर रखते हैं, उसके बाद लो कॉलेजेस को नीचे रखते हैं। बच्चों ऐसे में क्या होगा कि अगर आपका परसेंटाइल अच्छा खासा है, अगर ज्यादा लो कॉलेजेस डाल देते हैं तो होगा क्या कि लो कॉलेजेस सबसे पहले पकड़ेगा और आपको सीट अलॉट कर देगा और अपग्रेड होने में परेशानी हो जाएगी, ठीक है। जिन बच्चों का 15, 16, 5, 6 परसेंटाइल है, बच्चों उनको क्या करना था कि जो टॉप कॉलेजेस हैं उनको नहीं मिलना है, उस कॉलेज को उनको इग्नोर करना था और चॉइस फिलिंग में उनको डालना ही नहीं था। बच्चों होता क्या है, मान के चलिए, मान के ये हम चलते हैं कि जितने भी बच्चे हैं सीट अलॉटमेंट में जो बीसीसी बोर्ड है वो सिस्टम जनरेटेड सीट अलॉटमेंट होता है, तो हर बच्चे का जो चॉइस नंबर वन है वो देखा जाता है, ठीक है। मान लीजिए कि BIHAR ENGINEERING में टोटल 100 सीट है, तो फर्स्ट ही राउंड में 100 सीट अलॉट नहीं कर देना होता है। फर्स्ट राउंड में अगर उसको 70 सीट अलॉट करना है तो सिस्टम में सेट होता है कि फर्स्ट राउंड में सिर्फ 70 सीट अलॉट होगा, ठीक है। चॉइस नंबर वन वो हर एक बच्चे का देखेगा और 70 सीट जहां पूरेगा वहीं पे सीट अलॉटमेंट जो है वो रुक जाएगा, चॉइस ज्यादा नीचे नहीं आएगा। अगर मान के चलिए आपका 5-6 परसेंटाइल या 15-20 परसेंटाइल है, टॉप कॉलेजेस आपने ऊपर तक रख रखा है, मान लीजिए कि चॉइस नंबर 15 तक 70 जो बच्चे हैं वो हो जाते हैं, तो चॉइस नंबर 15 के बाद वो जो है वो किसी भी बच्चे का नहीं देखेगा। सीट का क्राइटेरिया लिमिट होता है बच्चों, ठीक है, इसीलिए रैंक बेस्ड जो काउंसलिंग है, चॉइस फिलिंग बहुत जरूरी है। अगर आपका बहुत अच्छा परसेंटाइल है फिर भी चॉइस फिलिंग रैंक बेस्ड बहुत जरूरी है। अगर आप खराब कॉलेज डाल देते हैं अच्छा परसेंटाइल होने के बावजूद, तो खराब कॉलेज अलॉट हो जाएगा, अपग्रेड में परेशानी होगी। अगर आपका बहुत कम परसेंटाइल है, पाँच छः पचास परसेंटाइल है, अगर आप टॉप कॉलेजेस डालते हैं फिर भी आपका स्टेप जो है वो खा जाएगा, मिस हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के आपको चॉइस फिलिंग करनी है। जो भी बच्चे अभी तक चॉइस फिलिंग नहीं कर पाए हैं कर लीजिए, शाम का समय हो रहा है और चॉइस फिलिंग में कब सर्वर बिजी हो जाए कोई नहीं जान सकता। कल के बाद चॉइस फिलिंग नहीं होगी, सेकेंड राउंड में आप चॉइस फिल नहीं कर सकते हैं।
जो भी बच्चे अभी तक चॉइस फिल नहीं किए हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एक्सपर्ट टीम का कॉन्टैक्ट डिटेल है, उस पर आप कॉल मैसेज करके चॉइस फिलिंग करवा लीजिए। जिन बच्चों का लगता है कि मेरा रैंक बेस्ड चॉइस फिलिंग नहीं हुआ है, जैसे तैसे चॉइस फिलिंग हो गया है, तो चॉइस अभी रीअरेंज करवा लीजिए, आपके पास समय है, अरेंज करवा लीजिए चॉइस को, नहीं तो सीट अलॉटमेंट में परेशानी होगी, अच्छा कॉलेज आपको नहीं मिलेगा। ठीक है। और बच्चों, बहुत सारे ऐसे काउंसलर्स हैं जो अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट पर ऑफलाइन काउंसलिंग के लिए बुला रहे हैं, वहां पे डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ बच्चे पहुंच रहे हैं। आपकी काउंसलिंग कैसे हो रही है? हाँ, रैंक कार्ड लाओ, लॉगिन ओटीपी, स्टार्टिंग से आपका कॉलेज भर दिया, हाँ ये लो जाओ। अगर आप उनसे ये पूछेंगे कि सर हमको समझा दीजिए कि कौन सा कॉलेज मिलेगा, तो उनका ये कहना होता है कि बाद में बात करना, अभी टाइम नहीं है। बच्चों, ऐसे लोगों से आप दूर रहिए, मैं बार बार कहता हूं आपको। हमारे एक्सपर्ट टीम के पास आइए, एक्सपर्ट की टीम पहले आपसे कॉल पर बात करेगी, आपको अच्छे से समझाएगी, सारा इंफॉर्मेशन लेगी, then आपका चॉइस फिल करेगी रैंक बेस। ऐसे कुछ नहीं होता है। ऐसे काउंसलर से बच करके रहिए जो दो मिनट में आपकी चॉइस फिलिंग कर लेता है। तो ऐसे में आप खुद चॉइस फिलिंग कर लीजिए, चॉइस फिलिंग कोई बड़ी बात नहीं है। मैंने वीडियोस अपलोड कर रखा है, दो मिनट में जाइए, लॉगिन ओटीपी डालिए, चॉइस फिल कर लीजिए। क्यों तीन सौ रुपये आपको देना है किसी भी काउंसलर के पास जो दो मिनट में जैसे तैसे चॉइस फिलिंग जो है वो कर दे रहा है। तो बच्चों, टाइम है, रीअरेंज कर लीजिए, चॉइस फिल नहीं किए हैं तो चॉइस फिल कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि आने वाले हर एक वीडियो के अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके।